नमस्कार, जय हिंद, स्वागत है आपका ONLY NEWS NATION में। किसान आंदोलन में देश के प्रधानमंत्री narender modi को गाली दे रहा है एक व्यक्ति। वीडियो हम आपको तुरंत दिखाने वाले हैं। उस वीडियो में यह व्यक्ति गाली दे रहा है देश के प्रधानमंत्री को, साथ ही साथ इमरान खान जो कि pakistan का प्रधानमंत्री है उसके जयकारे लगा रहा है और बोल रहा है कि इमरान खान अच्छा काम कर रहा है और देश के प्रधानमंत्री फला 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 गालियां दे रहा है। वीडियो देखिए।
हमारा तो कोई नहीं, हमारा तो टाइम लाग लो गया, हम तो उनका सोच रहे हैं और इसको, इसको ऐसी नसीहत देंगे जो याद रखेगा और अडवाणी शवानी भी याद रखेंगे।
अच्छा,
जो इसका पोता पोता है ना वो भी भूल जाएंगे। ये हैं?
मोदी जी की कहाँ पोते पोते हैं? मोदी जी के कहाँ पोते हैं? उन्होंने तो अपने उन्होंने
मोदी जी कहाँ है? मोए है मोदी, ओए है जी, कहाँ है वो? जी कौन कहता है उसको?
अच्छा अच्छा, मो,
वो तो कुत्ता है।
पर मोदी जी का कहाँ पो,
जी के, जी मत कहो हमारे सामने, नहीं जी कहना, हमारा साला है, हम नहीं जी कहते।
मो,
ये पता है pakistan वाला प्रधानमंत्री बने वर्ल्ड कप जीत के अपनी बाहों के जोर, बाहों के जोर नाल।
इमरान खान की बात कर,
हाँ, वो बहुत अच्छा बंदा है हमारे वास्ते। बाबे नानक के घर का उसने खेतों का रास्ता हमको दिखाया, घर का दिखाया। और ये जूठे कप मांज के तो इसका के, इस, बन गया प्रधानमंत्री हमारे झूठे।
पर वोट भी तो आप जैसे लोगों ने ही दिया होगा ना, आपने ही सच।
वो हम कहाँ देते हैं, ये, ये बानिए बानिए।
कोई काम करेगा सीधा।
अरे बात सुन, बात सुन लो।
बाबा जी ने बोल दो।
देखो ये तो चोरी करता है, चोर है, बड़ा बड़ा चोर है। क-, कहाँ मोदी शोदी था वहाँ, यहाँ खान खून होने थे जो वो मुसलमान इनसे अच्छे हैं। पहले इन्होंने जम्मू kashmir वालों को रगड़ा, फिर हमको रगड़ता।
वीडियो में आपने देखा कि यह व्यक्ति किस तरीके से देश के प्रधानमंत्री को गाली दे रहा है, साथ ही साथ पड़ोसी मुल्क pakistan के प्रधानमंत्री की प्रशंसा कर रहा है। ऐसे लोग सोचिए कैसे किसान आंदोलन को बदनाम कर रहे हैं। और ये वही लोग हैं जिन्होंने कभी सीएए और एनआरसी के समय में भी समर्थन किया था। अब सिख के वेश में और एक सन्यासी के वेश में यह व्यक्ति क्या साबित करना चाहता है और क्या संदेश देना चाहता है। हमने ये वीडियो उठाया ट्विटर से और वो, अ, नेता हैं, उन्होंने सा-, ट्वीट किया। एक पत्रकार, पत्रकार ने ट्वीट किया है। पत्रकार का मैं ट्वीट आपको दिखाऊंगा। सुशांत सिन्हा है, उनका ये ट्वीट है और इस ट्वीट में उन्होंने साफ तौर पे कहा है, सीएए हो या किसान आंदोलन, मोदी को गाली और इमरान खान से प्यार, और फिर भी कुछ लोग कहते हैं सवाल मत पूछो। गजब है।
ट्वीट आपने देखा, यानी कि प्रधानमंत्री मोदी को गाली और पड़ोसी मुल्क के प्रधानमंत्री की प्रशंसा। आप क्या सोचते हैं? आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें, क्योंकि ऐसे लोगों की आज कुटाई होने वाली है और ऐसे लोगों को इसी वीडियो में तुरंत नंगा किया जाएगा और ऐसे फर्जी किसान आंदोलन को भी यहीं पर नंगा किया जाएगा। यह किसान आंदोलन के नाम पे जिस तरीके से पाखंड मचा रहे हैं, किसान आंदोलन के नाम पर, धरना देने के नाम पर देश के विकास को रोकना और आतंकवादियों का समर्थन करना, पड़ोसी मुल्क के गद्दार मुल्क के, pakistan मुल्क के प्रधानमंत्री की प्रशंसा करना, मैं कठोर शब्द बोलता हूं, जब गुस्सा आता है कठोर शब्द बोलता हूं। प्रधानमंत्री की बुराई करना, प्रधानमंत्री पे आरोप लगाना अलग हो गया, सीधे सीधे ये व्यक्ति गाली दे रहा है। और उन सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा नीचता इस व्यक्ति ने यह किया कि इस व्यक्ति ने, इस व्यक्ति ने पड़ोसी मुल्क के प्रधानमंत्री की प्रशंसा की और कहा कि इमरान खान सही काम कर रहे हैं। कौन सा काम इमरान खान सही कर रहा है? अगर आज इमरान खान की जैसी सरकार भारत में होती, सैनिकों का प्रभुत्व होता, तो ऐसे फर्जी लोगों को दौड़ा के मारा जाता। और यही pakistan में हो रहा है। बलूचियों के साथ आए दिन जो अत्याचार हो रहा है ये किसी से छिपा नहीं है। और pakistan में लोकतंत्र बचा कहाँ है? pakistan में लोकतंत्र की आए दिन हत्या होती है। pakistan में सैनिक, सैनिकों द्वारा जो दमन कार्य किए जा रहे हैं, pakistan में अल्पसंख्यकों को जिस तरीके से सताया जा रहा है, pakistan में जिस तरीके से हिंदुओं को, pakistan में सिखों को, ईसाइयों को जिस तरीके से सताया जा रहा है, ये किसी से छिपा नहीं है। और भारत में रहकर भारत का खाकर और pakistan का गुणगान करने वाले ऐसे लोगों को जब बोलो कि pakistan चले जाओ, इन्हें मिर्ची लगती है। शायद ऐसे लोगों का समर्थन करने वाली वो पार्टियां अपने आप में शर्म नहीं करती हैं। मैं एक बात कर रहा हूं CONGRESS पार्टी की, मैं बात कर रहा हूं उन तमाम विपक्षी पार्टियों की जो पार्टियां नाम लेती हैं और ऐसे लोगों का समर्थन देती हैं, ऐसे लोगों को समर्थन देती हैं। और जब ऐसे लोगों पे आरोप लगाया जाता है तो बोलती हैं कि आजकल गद्दार बोलने का फैशन चल गया है और एक एजेंडा चल रहा है लोगों को गद्दार साबित करने का। आपकी नजर में क्या ये गद्दार नहीं लगते हैं? कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय जरूर दीजिए। और अभी मैं आपको एक और वीडियो दिखाऊंगा जिस वीडियो में एक व्यक्ति ट्रैक्टर से स्टंट कर रहा है और स्टंट करते करते पलट जा रहा है। उस पर भी एक ट्वीट आया है, वो दिखाता हूं मैं आपको। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि ऐसे लोग जो कर रहे हैं आज दिल्ली में, ये कहीं ना कहीं संकेत देता है कि देश को तोड़ने वाले लोगों की संख्या शायद बढ़ गई है या बढ़ी नहीं है, बल्कि कहते हैं कि नमक जब डाला जाए कीड़ों पे तो कीड़े बिलबिलाने लगते हैं। ये स्थितियां पैदा हो गई हैं कि जब सरकार आतंकवाद के खिलाफ, राष्ट्र विरोधियों के खिलाफ, गद्दारों के खिलाफ कार्रवाई करना शुरू कर देती है। देश में एक माहौल बनता है कि गद्दारों को देश से फेंका जाएगा। ऐसे में बहुत सारे गद्दार निकलकर बाहर आते हैं और यही स्थितियां सामने आ रही हैं और जो कि देखने को मिल रही हैं। देश की एक बहुत बड़ी मीडिया स्ट्रीम मीडिया ऐसी है जो ऐसे लोगों को अपने चैनल पे बैठाती है, ऐसे लोगों को समर्थन देती है। लेकिन उस मीडिया से भी आपको सवाल पूछना चाहिए कि आखिर ये देश टुकड़े टुकड़े गैंग के लोगों से चलेगा या देश उन लोगों से चलेगा जो इस देश के लिए जीते हैं, जो इस देश के लिए मरते हैं? क्या ये देश उन लोगों से चलेगा जो kashmir को pakistan बनाना चाहते हैं, पंजाब को खालिस्तान बनाना चाहते हैं, या ऐसे लोगों से चलेगा जो वंदे मातरम, जय श्री राम, भारत माता की जय कहते हैं? भारत माता की जय कहने पे शायद कई नेताओं को दर्द होता है, उन नेताओं को दर्द होता है, तमाम राजनीतिक पार्टियों को, देश में कुछ लोगों को दर्द होता है भारत माता की जय कहने से, वंदे मातरम कहने से। जय श्री राम तो खैर उम्मीद नहीं करते हैं, जय श्री राम हिंदू कह सकते हैं, दूसरे धर्म वाले दूसरे धर्म की जयकारा लगाएं, वाहे गुरु का नारा लगाएं, जिसके जो इष्ट देव हैं जो हैं लगाएं, लेकिन भारत के, भारत के पूर्वज श्री राम हैं, इसलिए जय श्री राम नारा लगाने से कतई कोताही नहीं करनी चाहिए। आपको भी कमेंट बॉक्स में जय श्री राम का नारा लगाना चाहिए। अब हम बात कर रहे हैं चूंकि भारत माता की और ऐसे दुश्मनों की, भारत के ऐसे दुश्मनों की जो लोग कहीं ना कहीं देश को तोड़ने का लगातार प्रयास कर रहे हैं। और आपने वीडियो में देखा किस तरीके से यह व्यक्ति, किस तरीके से व्यक्ति भद्दगी काट रहा है, किस तरीके से प्रधानमंत्री narender modi पे आरोप लगा रहा है। ऐसे लोगों पे आपके हिसाब से क्या सरकार को क्या कार्रवाई करनी चाहिए? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। किसान आंदोलन का ये मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूं, जिस वीडियो में ट्रैक्टर पे स्टंट करते हुए पलटा रहा है ट्रैक्टर, ये वीडियो देखिए। तो जुड़े रहिए ONLY NEWS NATION के साथ, कमेंट बॉक्स में अपनी राय देते रहिए, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ऐसे लोगों की यह बात ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे। और ये जो किसान आंदोलन के नाम पे पाखंड रचा जा रहा है, ऐसे पाखंड का खुलासा ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे तो ही देश के लिए सही होगा। वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें। धन्यवाद।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे न्यूज़ चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन ताकि आपको हमारे न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे।